अब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी के पारस्परिक संबंधों पर आधारित कुछ परिभाषित शब्द। उपसौर यानी पेरीहीलियन, यह वो स्थिति है जिसमें पृथ्वी अपनी दीर्घवृत्ताकार कक्षा में परिक्रमण करते हुए सूर्य से निकटतम दूरी पर होती है। यह स्थिति प्रत्येक वर्ष तीन से पाँच जनवरी, प्रायः तीन जनवरी को बनती है। इस स्थिति में सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी चौदह दशमलव सात तीन करोड़ किलोमीटर होती है। निकोलस कॉपरनिकस के अनुसार इस स्थिति में पृथ्वी की गति बढ़ती है। अपसौर यानी अपहीलियन, सूर्य और पृथ्वी के बीच की अधिकतम दूरी की स्थिति को अपसौर कहते हैं। यह स्थिति प्रत्येक वर्ष सामान्यतः तीन से पाँच जुलाई, प्रायः तीन जुलाई को बनती है। इस स्थिति में पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी पंद्रह दशमलव दो करोड़ किलोमीटर होती है। उल्लेखनीय है कि पृथ्वी और सूर्य के बीच की औसत दूरी चौदह दशमलव नौ छह करोड़ किलोमीटर है। इस दूरी को एक खगोलीय एकक कहते हैं। उपभू या उपपृथ्विका यानी पेरीजी। जिस प्रकार पृथ्वी अपनी कक्षा में परिक्रमण करते हुए सूर्य से कभी निकटतम दूरी पर और कभी अधिकतम दूरी पर होती है, उसी प्रकार चंद्रमा अपने दीर्घवृत्ताकार परिपथ पर पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमण करते हुए कभी पृथ्वी से निकटतम दूरी पर होता है तो कभी अधिकतम दूरी पर होता है। जब चंद्रमा पृथ्वी से निकटतम दूरी पर होता है तो उस स्थिति को उपभू या उपपृथ्विका कहते हैं। इस स्थिति में चंद्रमा और पृथ्वी के बीच की दूरी तीन लाख साठ हजार किलोमीटर होती है। अपभू या अपपृथ्विका यानी अपोजी। चंद्रमा और पृथ्वी के बीच की अधिकतम दूरी की स्थिति को अपभू या अपपृथ्विका कहते हैं। इस स्थिति में चंद्रमा और पृथ्वी के बीच की दूरी चार लाख चार हजार किलोमीटर होती है। उल्लेखनीय है कि नंबर एक, उपभू और अपभू की स्थिति के लिए कोई तिथि निश्चित नहीं है। नंबर दो, उपसौर और अपसौर की स्थिति सामान्यतया क्रमशः तीन जनवरी और तीन जुलाई को बनती है। ऊपरी तौर पर यह तथ्य भ्रामक सा प्रतीत होता है, क्योंकि यदि निकटतम की स्थिति तीन जनवरी को बनती है तो फिर गर्मी की स्थिति होनी चाहिए, किंतु हम जानते हैं कि जनवरी माह में जाड़े की ऋतु होती है। इसी प्रकार तीन जुलाई अगर अधिकतम दूरी की स्थिति है तो ऋतु जाड़े की रहनी चाहिए, किंतु रहती गर्मी की ऋतु है। इस संदर्भ में ये स्पष्ट समझना चाहिए कि दोनों तिथियां सही हैं। असत्य अवश्य प्रतीत होती है, किंतु उसके दो कारण हैं। नंबर एक, हम गर्मी या सर्दी की ऋतु भारत में महसूस करते हैं, न कि पूरी पृथ्वी पर। ऑस्ट्रेलिया जो कि दक्षिणी गोलार्ध में है, यहाँ के ऋतु की स्थिति भारत के विपरीत रहती है। नंबर दो, पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है और इसी झुकाव के साथ परिक्रमण करती है।
सिजगी या युति वियुति यानी सिजगी और कंजंक्शन अपोजिशन। सिजगी उस स्थिति को कहते हैं जिसमें सूर्य, चंद्रमा तथा पृथ्वी अपनी अपनी कक्षा में परिक्रमण करते हुए तीनों एक सीधी रेखा में आ जाते हैं। यह स्थिति महीने में दो बार बनती है, एक को युति और दूसरी स्थिति को वियुति कहते हैं। अर्थात सिजगी के दो भाग हैं, युति और वियुति। युति यानी कंजंक्शन, यह वो स्थिति है जिसमें नंबर एक, सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी तीनों एक सीधी रेखा में होते हैं। नंबर दो, सूर्य और चंद्रमा दोनों पृथ्वी के एक ही ओर होते हैं। यह स्थिति अमावस्या यानी न्यू मून को बनती है। इस स्थिति में दो प्राकृतिक घटनाएँ घटित होती हैं। नंबर एक, सूर्य ग्रहण यानी सोलर एक्लिप्स लगते हैं तथा नंबर दो, वृहद ज्वार यानी स्प्रिंग टाइड आते हैं। वियुति यानी अपोजिशन, यह उस स्थिति को कहते हैं जिसमें नंबर एक, सूर्य चंद्रमा तथा पृथ्वी तीनों एक सीधी रेखा में होते हैं। नंबर दो, सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी की स्थिति होती है। यह स्थिति पूर्णमासी यानी फुल मून को बनती है। इस स्थिति में भी दो प्राकृतिक घटनाएँ होती हैं। नंबर एक, चंद्र ग्रहण यानी ल्यूनर एक्लिप्स लगते हैं तथा नंबर दो, वृहद ज्वार यानी स्प्रिंग टाइड आते हैं। उल्लेखनीय है कि नंबर एक, महासागरीय जल के ऊपर की ओर उठने की क्रिया को ज्वार यानी टाइड तथा मूल स्थान की ओर लौटने की क्रिया को भाटा यानी एब कहते हैं। ज्वार सूर्य चंद्रमा की आकर्षण शक्तियों और पृथ्वी की केंद्रापसारी शक्ति यानी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण आते हैं, जबकि भाटा की स्थिति पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण बनती है। ज्वार भी मुख्यतया दो प्रकार के होते हैं, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष ज्वार। प्रत्यक्ष ज्वार सूर्य चंद्रमा की आकर्षण शक्ति और पृथ्वी के केंद्रापसारी शक्ति के कारण आते हैं, जबकि अप्रत्यक्ष ज्वार पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण आते हैं। नंबर दो, आकार और ऊंचाई की दृष्टि से ज्वार तीन प्रकार के होते हैं, वृहद ज्वार, लघु ज्वार और दैनिक ज्वार। वृहद ज्वार यानी स्प्रिंग टाइड अमावस्या और पूर्णमासी को आते हैं, जब सूर्य चंद्रमा पृथ्वी तीनों सिजगी की स्थिति में होते हैं। लघु ज्वार यानी नीप टाइड प्रत्येक पक्ष की सप्तमी या अष्टमी को आते हैं, जब सूर्य चंद्रमा तथा पृथ्वी परस्पर समकोणी स्थिति में होते हैं और सूर्य तथा चंद्रमा के ज्वारोत्पादक बल परस्पर विपरीत कार्य करते हैं। लघु ज्वार जब चरम पर होते हैं तो इनकी ऊंचाई दैनिक ज्वार से कम होती है। दैनिक ज्वार या सामान्य ज्वार यानी डेली और जनरल टाइड प्रतिदिन 12 घंटा 26 मिनट के अंतराल पर आते हैं। ये तब आते हैं जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी ना तो समकोण पर होते हैं न सरल कोण पर।
यहाँ यह भी उल्लेखनीय है कि किसी किसी महीने पूर्णमासी की स्थिति दो बार बनती है। तब पहली पूर्णमासी को फुल मून तथा दूसरी पूर्णमासी को ब्लू मून कहते हैं।